हिमाच प्रदेश में भारी बरबारी की कारण चंजीवन अस्त व्यस्त हो गया है भारी बरबारी से प्रदेश की 855 से ज़्यादा सड़के बंध है जिसे लोगों को गंतव्यतक जाने के लिए पैदल हिमार्च करना पर रहा है जिला शिमला में ही 260 से ज़्यादा सड़के बा सड़क पर नमक रेट डाला जा रहा है जिससे फिसलन से बचे जा सकें। स्थाने लोगों का कहना है कि बरबारी से सड़के बंद पड़ी है जिससे पैदल ही घर से दफ्तर जाना पड़ा है। पारी बरबारी के कारण पानी जम गया है बिजली गुल है जरूरी समान पीट पर ही ले जाना पड़ा है प्रशासन को शेगर रहत देनी चाहिए। झालरी सबस्त falta कि बंद भालरी के कारण से साथना चाहिए। है és कर लhouगपka को ढाना पाते साथनी चाहिए। प्रश्चलों क बर्श पाना पा Abby 10 मान से स Candide कर दो कि अजय को वाल लाल बाल लाल लाल प्रच्सोर्स न पते हैं कर दो अपया प्रूंद कर दो अपया कर दो अ जो अपया है क्वाई नौऱ्ण है झाल झाल जैसे हम ने सुना था उसे कहीं बेतरिन यह सचाई है स्वर्ग यहीं बे उनी पेटाए ही इमाले का भी लेता ही पूरा बर अपरी हो रहा है वह सांद्र कुमपार है यह यारख से रहने वहड़ा है वह फुल इंजवाह हुआ है खुरा कमी थे लाख घुभादा noise फुल इंजवाह ह् working हमने जितने उमीद किसी उससे भी ज़्यादा देखने को मिला हैं पर अब अब आरें में फुलिजना ओर जन्ना जेवर जन्नद बुरा जन्नत अबिला है कि एची बारी दर्फ भारी ही है प्रंतु आने जाने में बडिसमस्थ से हो रहे हैं जैसे रास्तिया भी सारे बंदेया हो रहे हैं कि अबने पबली का जा रहे हैं जुसके खारण वैसे तो सभी खूश है परूंपी आसे लग रहा है कि अभी रोड खुल जाएगा तो उस्टे ज्यादा अच्छा होगा कि अब कि अबीड आइगा तो बिलाल चाल रहा है पर उनकी लाइट बढ़ आज़ा देरा आप से पिक्टों का सामने है जी कि विए गाड्यू का दिकत है हाठटिस का दिकत है बोत बरबारी परी है पाइदल पर चलने में दिकत है समान का थैंग वह दिकत है